या देवी सर्वभूतेश शक्ति रूपेल संस्थिता नमस्तसे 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 नमो नमहा नौरात्रे यानी नौराते इन नौराते इन नौरातों और दस दिनों के दोरान शक्ति स्वरूपा देवी के नौर रूपों की पूजा की जाती है दसमा दिन तशहरा के नाम से प्रसिद्ध है, नौरात्र वर्ष में चार बार आता है, पौश नौरात्र, चैत्र नौरात्र, आशार्ध नौरात्र और अश्वनी नौरात्र, नौरात्र प्रतिपदा से नौमी तक मनाया जाता है, नौरात्र के नौरातों में तीन देवियों महालक्षमी, महासरस्वती और दुर्गा के नो स्वरूपों की पूजा होती है जिने नव दुर्गा कहते हैं इन नो रातों और दस दिनों के दौरान शक्ति स्वरूपा देवी के नो रूपों की पूजा होती है दुर्गा का मतलब जीवन के दुख को हटाने वाली अर्थाद दुर्गा दुर्गत नाशनी समस्त कष्टों से छुटकारा दिलाने वाली देवी मा दुर्गा स्वरूपा नुदुर्गा के स्वरूपों का वर्ण दुर्गा शब्द श्रती में किया गया है पहले स्वरूप में शैल पुत्री के नाम से जानी जाती है यही नव दुर्गाओं में प्रथम दुर्गा है परवत राज हिमाले के घर पुत्री के रूप में उत्पन होने के कारण इनका नाम शैल पुत्री पड़ा नौरात्र पूजन में प्रथम दिवस इन्ही की पूज पूजा और उपासना की जाती है शैल पुत्री मा दुर्गा का पहला स्वरूप है नवरात्र में दुर्गा पूजा के अवसर पर अनेग विधान है जो दुर्गा पूजा के नव रूपों में पूजा और उपासना के रूप में जानी जाती है आए जानते हैं प्रथम देवी शैल पुत्री ने दाएं हात में तुशूल धारन का रखा है और बाएं हात में कमल्श शोविट है यही देवी प्रथम दुरगा है यही सती के नाम से भी जानी जाती है इसकी बड़ी ही मार्मिक गथा है एक बार जब प्रजापती ने यग्य किया तो इसमें सारे दे भगवान शंकर को नहीं, सती यग्य में जाने के लिए विकल हो उठी शंकर जी ने कहा कि सारे देवताओं को निमंतरित किया गया है उन्हें नहीं एसे में वहां जाना उचित नहीं है सती का प्रबल आग्रा देखकर शंकर जी ने उन्हें यग्ग में जाने की अनुमत दे दी सती जब घर पहुँची तो सिर्फ माने ही उन्हें स्ने दिया बहनों की बातों में व्यंग और उपहास के भाव थे भगवान शंकर के प्रती भी तिरसकार के भाव देखकर उनका मन द्रवित हो उठा राजा दक्ष ने भी उनके प्रती अपमान जनक भचन कहे जिससे सती को कलेश पहुचा और वे अपने पती का ये अपमान सहें नहीं कर सकी और वहीं योग आगनी में अपने आपको चला कर भस्म कर लिया इस दारुन दुख से विथिद होकर शंकर भगवान ने उस यग्ग को ही विद्भंस करा दिया यही सती माता अगले जन में शैल राज हिमाले की पुत्री के रूप में जन्मी और शैल पुत्री कहलाई शैल पुत्री का विवा भगवान शंकर से हुआ शैल पुत्री शिवजी की अरधांगिनी बनी इनका महत्तो अनंत है पारवती और हेमवती भी इनी देवी के अनिनाम है वंदेवान्चित लाभाय चंद्रार्थ कृत शेखराम वरशारूढाम शूलधराम शैल पुत्री यशर्ष्रनीम अगली कड़ी में कल हम बात करेंगे नौरात्र के दूसरे दिन की देवी ब्रह्मचारनी के बारे में यदि आपने अभी तक हमारे यूटूब चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो आपसे अन्रोध है कि हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें देवी मा की गृपाया आप पर सदयों बनी रहे जै मादूर के